हेलो स्टूडेंट्स, हम कृतिका का मेरे संग की औरतें पाठ पढ़ रहे थे, जिसमें हमने यहाँ तक पढ़ लिया था कि वो जहाँ कर्नाटक में जब वो गई तो उसके दो बच्चे जो थे वो पढ़ने के स्कूल जाने लायक हो गए थे और वहाँ पर स्कूल नहीं था तो उसने बिशप से एक दरख्वास्त की कि वो वहाँ पर एक स्कूल खोलें तो उन्होंने मना कर दिया था और उन्होंने ये कहा था, जब आपस में दोनों की बात हुई, वो पीछे पड़ी रही तो उसने कहा कि आप विश्वास दिलाइए कि वहाँ पर एक तो क्रिश्चियन जनसंख्या कम थी, इसलिए हम स्कूल नहीं खोलेंगे और दूसरी बात, क्या विश्वास दिलाएँ कि अगले सौ साल तक वो स्कूल वहाँ पर चलेगा। तो मृदुला गर्ग को गुस्सा आ गया था और उसने कहा कि सौ साल तक की गारंटी तो कोई किसी की नहीं ले सकता। तो उन्होंने फिर गुस्से में कह दिया था कि अच्छा है, पढ़ाने की समस्या आपकी है, बच्चों की हमारी नहीं है। तो यही उसने बात कही थी कि ये जो बात थी वो कड़वी थी, पर सौ फ़ीसदी सच थी और सच के आगे सिर झुकाने की हमारी बचपन की आदत थी। और फिर बाद में उसने तय किया कि खुद वो अंग्रेज़ी, हिंदी और कन्नड़ तीन भाषाएँ पढ़ाने वाला प्राइमरी स्कूल वहाँ खोलेगी और कर्नाटक सरकार से उसे मान्यता भी दिलवाई, मान्यता एफिलिएशन। और वहाँ के अनेक मेहनती और खिसके लोगों की मदद से यह व्रत भी पूरा हुआ। और मेरे बच्चे, यानी मृदुला गर्ग यहाँ कह रही है कि स्वयं उसके बच्चे तथा अन्य अफसरों के बच्चे भी उसी स्कूल में पढ़े और बाद में अलग अलग शहरों के अलग अलग ख्यात स्कूलों में दाखिला भी पा गए। मतलब उसी स्कूल में पढ़कर वो बाद में अच्छे अच्छे स्कूलों में उनकी एडमिशन भी होगी, दाखिला भी पा गए। तो यहाँ तक हम लोग पढ़ चुके हैं, लेकिन आगे बढ़ने का फ़ायदा तभी है जब यहाँ तक जो हम प्रश्न करें तो उसके ऊपर चर्चा कर लें और वो प्रश्न आने भी चाहिए, क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है। तो आइए हम पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस स्वतंत्रता आंदोलन वहाँ से शुरू करते हैं, वहाँ से लेकर अभी तक जो हमने पढ़ा यहाँ तक। उससे पहले वाले प्रश्न मैं पहले कर चुकी हूँ, अब वाले। तो पहला प्रश्न, लेखिका के पिता ने लेखिका को कौन सी किताब पढ़ने को दी थी? तो जब स्वतंत्रता आंदोलन स्वतंत्रता समारोह में सभी लोग चले गए थे घर के सभी सदस्य तो कौन सी किताब पढ़ने को दी थी और इस किताब ने उसे किस प्रकार प्रभावित किया था? तो लेखिका के पिता ने लेखिका को रूसी उपन्यासकार दास्तोवस्की की पुस्तक ब्रदर्स कारामजोव पढ़ने के लिए दी।
उस पुस्तक में बच्चों पर ढाए जाने वाले अत्याचारों का वर्णन था और यह वर्णन इतना प्रभावशाली था कि लेखिका को कुछ अध्याय याद हो गए और इन घटनाओं ने लेखिका के लेखन को भी प्रभावित किया। उन कटु अनुभवों की छाप उनकी लिखी रचनाओं में स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। अच्छा स्वतंत्रता की दीवानी होती हुई भी लेखिका 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का स्वतंत्रता समारोह देखने क्यों न जा सकी? ये प्रश्न है। स्वतंत्रता की दीवानी होती हुई भी लेखिका 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का स्वतंत्रता समारोह देखने क्यों न जा सकी? तो लेखिका बचपन से ही स्वतंत्रता की दीवानी थी, परंतु जिस दिन स्वतंत्रता स्वतंत्रता समारोह होना था, उस दिन वह बीमार थी, उसे टाइफाइड हो गया था। उन दिनों इसे जानलेवा रोग माना जाता था। अतः डॉक्टर ने उसे समारोह पर जाने से मना किया था। अच्छा लेखिका तथा उसकी बहनें हीन भावना की शिकार क्यों नहीं रही? आ, इसके कई कारण थे। पहला कारण यह था कि उन्हें मन्नत मानकर दुनिया में लाया गया था। दूसरे, उन्हें देशभक्त माँ और गौरवशाली नानी मिली थी, जिनके मन में आज़ादी के प्रति लगाव था और इन सशक्त संस्कारों के कारण वे कभी हीन भावना की शिकार नहीं बनी। लेखिका के भाई बहनों में से कौन कौन लेखक बना था? तो लेखिका की बहनों में से मंजुल भगत और अचला लेखिकाएँ बनी और भाई राजीव भी लेखक बना। मंजुल भगत और राजीव ने हिंदी में लेखन किया और अचला ने अंग्रेज़ी में। लेखिका की रचनाओं को ससुराल वाले क्यों नहीं पढ़ते थे? इस बात का लेखिका पर क्या प्रभाव पड़ा? तो लेखिका की रचनाओं को ससुराल वाले इसलिए ससुराल लेखिका की रचनाओं को परिवार के अन्य सभी सदस्य पढ़, पढ़ा करते थे, परंतु उसके ससुराल वाले कभी नहीं पढ़ते थे। इस कारण पहले तो लेखिका को बहुत बुरा लगता था, परंतु बाद में यह सोचकर अच्छा भी लगता था कि चलो ससुराल में कोई उस पर आलोचना दृष्टि रखने वाला तो नहीं है। अच्छा लेखिका के पिता अपनी बेटियों को स्कूल की छुट्टी के बाद घर लिवा लाने के लिए गाड़ी क्यों भेजा करते थे? तो इसके दो कारण थे।
अत्यधिक लाड प्यार के कारण और दूसरा रसोई को, रसोइये को जल्दी फारिग करने की इच्छा से। अच्छा रेणु छुट्टी के बाद घर तक ले चलने वाली, ले चलने आई गाड़ी में बैठने से क्यों इनकार कर देती थी? ये भी प्रश्न है। रेणु छुट्टी के बाद घर तक ले चलने आई गाड़ी में बैठने से क्यों इनकार कर देती थी? रेणु स्वाभिमानी और हिम्मती लड़की थी। उसे बहुत अधिक नाजुक मिजाजी और नखरेबाजी पसंद नहीं थी। वह थोड़ी दूर तक पैदल चलने की बजाय गाड़ी पर सफ़र करने को सामंतशाही का प्रतीक मानती थी, इसलिए उसे इससे घृणा थी। अच्छा चित्रा के व्यक्तित्व की विशेषताएँ बताइए। तो चित्रा कैसी थी? चित्रा मुंहफट थी, दबंग भी थी और समाज सेवी स्वभाव की लड़की थी। वह पढ़ाई के दौरान भी स्वयं पढ़ने के बजाय औरों को पढ़ाने में लगी रहती थी और इस कारण उसके अंक कम आते थे। वह जो भी सोचती थी उसे पूरा करके दम लेती थी। उसने जिस लड़के को पसंद किया उसी से विवाह किया। उसकी दृढ़ इच्छा शक्ति ने, उसकी दृढ़ इच्छा शक्ति के सामने लड़का भी शीघ्र झुक गया। अच्छा, शादी के बारे में लेखिका के विचार स्पष्ट करें। लेखिका कौन? मृदुला गर्ग के। तो लेखिका शादी के बारे में परंपरा को बनाए रखने की पक्षधर थी और उसका मानना है कि तलाक लेने से भी समस्या का हल नहीं निकलता। तलाक से केवल मर्द बदलता है, उससे कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं होता। अतः आवश्यक है कि घर के भीतर रहते हुए अपनी मर्जी से जी लिया जाए। तो ये प्रश्न और जो अभी अभी देखिए हमने रिसेंटली अभी जो पढ़ा था बिहार और बिशप स्कूल का, तो उसमें से भी प्रश्न बन जाता है और ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है। जैसे लेखिका ने अपनी हिम्मत से बिहार में कौन सा साहसिक कार्य किया? तो लेखिका ने बिहार के डालमिया नगर कस्बे में रहकर महत्वपूर्ण साहसिक कार्य किया। उसने वहाँ की महिलाओं को हिम्मत दी। जो औरतें फ़िल्म में भी पुरुषों से अलग बैठा करती थीं, उन्हें इस बात के लिए तैयार किया कि वे पराए पुरुषों के साथ नाटकों में रोल रोल करें और एक प्रकार से उन्होंने नारी चेतना जगाने का भरसक प्रयास किया। और कर्नाटक के बिशप के कर्नाटक के बिशप ने स्कूल खोलने से क्यों मना किया? ये अभी अभी हमने डिस्कस भी किया कि कर्नाटक के बिशप ने कर्नाटक के छोटे से कस्बे में स्कूल खोलने से इसलिए मना किया क्योंकि वहाँ ईसाई लोग बहुत थोड़े थे।
वे क्रिश्चियनों की पढ़ाई के लिए स्कूल खोलना चाहते थे। अन्य लोगों के लिए स्कूल खोलने में उनकी रुचि नहीं थी। पादरी महोदय लेखिका के बच्चों के लिए स्कूल खोलने के लिए इस शर्त पर तैयार हुए कि वह स्कूल आगे आने वाले सौ सालों तक चलता रहे। यह असंभव सी शर्त थी। उनका सिद्धांत था, न नौ मन तेल होगा, न राधा नाचेगी। तो आशय यह है कि वे गैर क्रिश्चियनों के लिए स्कूल नहीं खोलना चाहते थे। तो अभी तक हमने जो पढ़ा वो यहाँ तक इतने प्रश्न जो बनते हैं, ठीक है, उससे पहले के प्रश्न हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। चलिए अब आगे बढ़े। तो ऐसे अनेक मौके आए, ऐसे लेखिका कहती है, जब मैंने अपने ज़िद्दीपन के नमूने पेश किए, पर सबसे ज़्यादा पर सबसे ज़्यादा उसने मंच पाया मेरे लेखन में, जो शुरू से अब तक लीक से खिसका अपनी राह खुद तलाशता रहा है। पर सब कुछ कर लेने पर भी मैं अपनी छोटी बहन रेणु के मुकाबिल नहीं पहुँच सक पहुँच सकती। 1950 के अंतिम दौर में, अब ये रेणु की बात बता रही है, एक रात दिल्ली में एक साथ नौ इंच बारिश हो गई। दिल्ली की खासियत यह रही है कि थोड़ा पानी बरसते ही वहाँ के नाले परनालों में बाढ़ आ जाती है। पुलों के बीच पानी भर जाता है और तमाम यातायात ठप हो जाता है। ऐसा दिल्ली में थोड़ी सी बारिश हो जाए तो हो जाता है। दिल्ली क्या मुंबई का भी यही हाल है। इस कयामती बारिश के बाद तो सरकारी दफ्तरों के पहले तल्लों से, तल्लों यानी पहली मंजिल, ग्राउंड फ्लोर जिसको कहेंगे, फाइलें पानी में तैर आई थी। अगली सुबह किसी तरह का कोई वाहन सड़क पर नहीं निकला था। जाहिर है कि रेणु के स्कूल की बस भी उसे लेने नहीं आई होगी। तो ये तो अब सोचने की बात है ना कि इतना कुछ पानी भर गया और जहाँ फाइलें तक तैरने लग गई ऑफिस में, तो वहाँ पर तो स्कूल की बसें तो नहीं आई होंगी। तो रेणु ने कहा, कोई बात नहीं, मैं पैदल चली जाऊंगी। सभी मना कर रहे हैं घर के सदस्य कि मत जाओ, यातायात ठप है, बारिश हो रही है तो स्कूल भी बंद ही होंगे, बस लेने नहीं आई है तो जाने का मतलब नहीं। तो रेणु ने कहा, कोई बात नहीं, मैं पैदल चली जाऊंगी। सबने समझाया, स्कूल बंद होगा, मत जाओ।
उसने कहा, आपको कैसे पता? हर बात का जवाब मांगती थी वो। इस सवाल का माकूल जवाब किसी के पास नहीं था। तो किसी के पास कोई उत्तर तो नहीं था ना उसका, ठीक है? तो उसके पास कोई उत्तर नहीं था, कोई जैसे माकूल मतलब कि परफेक्ट उत्तर जिसको कहें ना कि कोई ठीक बिल्कुल परफेक्ट कि क्या जवाब उसका होना चाहिए, ठीक है? तो वो तो था नहीं किसी के पास भी वो जवाब। अब चलो माकूल देख ही लेते हैं ना, मुनासिब या अच्छा सा कोई जवाब नहीं था किसी के पास। तो जवाब किसी के पास नहीं था तो हमारे यहाँ फ़ोन ज़रूर लगा हुआ था, तो फ़ोन तो था, स्कूल में भी रहा होगा, पर बारिश के चलते वह ठप पड़ा हुआ था। चलिए फ़ोन भी नहीं चल रहा था बारिश के कारण। तो रेणु अकेली पैदल स्कूल चल दी। गनीमत यह थी कि बारिश एक मुश्त बरस लेने के बाद थम गई थी, मतलब काफ़ी बरस गई थी, उसके बाद वो थोड़ी रुकी हुई थी जब वो चली गई पैदल। सड़कों पर पानी था पर और बरस नहीं रहा था। तो रेणु दो मील पैदल चलकर स्कूल पहुँची। जैसा हमने कहा था वह बंद था। चौकीदार रेणु को देखकर दंग रह गया, पर रेणु को कोई मलाल नहीं था, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। वह वापस दो मील चलकर घर पहुँच गई, बस स्कूल तक गई, गेट से वापस आ गई। सबने कहा हमने पहले ही कहा था। तो जवाब देखिए उसका, उसने कहा स्कूल बंद था तो मैं वापस आ गई, इसमें आपका कहना कहाँ से आ गया? सोचती हूँ कैसे रोमांच का अनुभव हुआ होगा, मतलब कितना अच्छा लगा होगा उसको उस दिन। और जगह जगह पानी से लब-लब करते सुनसान शहर में निचाट अकेले, यानी बिल्कुल अकेले अपनी धुन में मंजिल की तरफ चलते चले जाना, सच अकेलेपन का मज़ा ही कुछ और है। तो आता है ना कई बार, कई बार बच्चे भी या सोचते हैं कि बस सब चले जाएं बाहर और हम अकेले रहें, अपनी मौज मस्ती करें, अपना ही सोचें, कोई रोके ना कोई टोके ना। तो मृदुला गर्ग कहती है कि वो भी बिल्कुल उस दिन उसे कितना मज़ा आया होगा कि उसे कोई रोकने वाला नहीं, मज़े से अपनी मौज मस्ती में चल रही है और ना ही कोई उसको पूछने वाला, और पूरा सुनसान शहर है ना, और किस तरह से वो बारिश का जो पानी है वो सब जगह भरा हुआ था और बिल्कुल अकेली मज़े से वो अपनी धुन में चली जा रही थी। तो चलिए एक प्रश्न जब तक हम पढ़ चुके हैं, हम्म, यहाँ पे एक प्रश्न आया था कि नहीं, चलिए इसको छोड़िए। लेखिका के पिता के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालिए, क्योंकि पिताजी के बारे में हमने इतना कुछ पढ़ा है है ना? अभी ये चैप्टर बस हम लोग प्रश्न अभ्यास ही करेंगे, तो पहले कुछ और अन्य प्रश्न। तो लेखिका के पिता के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालिए। तो लेखिका के पिता बचपन से ही क्या थे? क्रांतिकारी विचारों के थे। वे सुशिक्षित होनहार युवक थे। वे आईसीएस की परीक्षा देकर प्रशासनिक पद पाना चाहते थे, परंतु आज़ादी की लड़ाई में भाग लेने के कारण उन्हें परीक्षा में नहीं बैठने दिया गया। वे सामान्य परिवार से थे। वे सादा जीवन, उच्च विचार में विश्वास रखते थे। वे अपनी पत्नी के प्रति सहयोगी थे। वे घर गृहस्थी में पूरी रुचि लेते थे तथा बच्चों को स्नेह करते थे। अच्छा, काफ़ी सारे प्रश्न हैं। देखिए, पाठ हमारा समाप्त हो चुका है और प्रश्न अभ्यास, तो बहुत सारे प्रश्न जो है हम लोग डिस्कस भी कर चुके हैं, मतलब पढ़ते पढ़ते हमने काफ़ी प्रश्न डिस्कस कर लिए हैं, तो मुश्किल आपको नहीं आएगी। चलिए पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है, लेखिका ने लेखिका ने अपनी नानी को कभी देखा भी नहीं। लेखिका ने अपनी नानी को कभी देखा भी नहीं, फिर भी उनके व्यक्तित्व से वे क्यों प्रभावित थी? तो देखिए, ये हमने जब चैप्टर पढ़ा है तो हर आ, उसके बाद हम लोग डिस्कस कर लिया करते थे। चलिए फिर से मैं हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि लेखिका की परदादी सॉरी लेखिका के ने अपनी नानी को कभी देखा भी नहीं, फिर भी उनके व्यक्तित्व से वह अत्यधिक प्रभावित थी। तो लेखिका ने अपनी नानी को सच में कभी नहीं देखा था, किंतु उनके बारे में सुना अवश्य था और उसने सुना था कि उसकी नानी ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में उन्होंने प्रसिद्ध क्रांतिकारी प्यारेलाल शर्मा से भेंट की थी। उस भेंट में उन्होंने यह इच्छा प्रकट की थी कि वे अपनी बेटी की शादी किसी क्रांतिकारी से करवाना चाहती हैं, अंग्रेज़ों के किसी भक्त से नहीं। तो उनकी इस इच्छा में देश की स्वतंत्रता की पवित्र भावना थी और यह भावना बहुत सच्ची थी। इसमें साहस था। जीवन भर पर्दे में रहकर भी उन्होंने किसी पर पुरुष से मिलने की हिम्मत की और इससे उनके साहसी व्यक्तित्व और मन में सुलगती स्वतंत्रता की भावना का पता चला और लेखिका इन्हें गुणों के कारण उनका सम्मान करती है। तो दूसरा प्रश्न, लेखिका की नानी की आज़ादी के आंदोलन में किस प्रकार की भागीदारी रही? तो ये भी हमने डिस्कस किया था, तो इसलिए फटाफट से डिस्कस करूँ क्योंकि ऑलरेडी यही प्रश्न उत्तर मैं पहले कर चुकी हूँ आपको और मैंने ये भी कहा था ये पाठ्य पुस्तक के हैं। लेखिका की नानी आज़ादी के आंदोलन में खुलकर भाग न ले सकी। उसकी परिस्थितियाँ ऐसी नहीं थी कि वह खुलकर आंदोलन में भाग ले सके, परंतु उसने स्वतंत्रता की भावना को मन ही मन पनपने दिया। उसने कभी अंग्रेजियत को स्वीकारा नहीं। उसका पति अंग्रेज़ों का भक्त था, फिर भी उसने कभी अंग्रेज़ों की जीवन शैली में भाग नहीं लिया। उसने सबसे बड़ा उसने सबसे बड़ा योगदान यह किया कि अपनी संतान को अंग्रेज़ भक्तों के शिकंजे से मुक्त करा लिया। उसने अपनी बेटी की शादी एक क्रांतिकारी से करा दी ताकि उसकी बेटी और उसके बच्चे देश के लिए कुछ कर सकें। और इस घटना से क्रांतिकारियों को भी जो उत्साह मिला होगा उसकी कल्पना ही की जा सकती है। तो ये आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये एक उत्तर है, पॉइंट्स हैं कुछ आपके सामने, तो आप अपने शब्दों में लिखिए प्रश्न उत्तर। तीसरा प्रश्न है, लेखिका की माँ परंपरा का निर्वाह न करते हुए भी सबके दिलों पर राज करती थी, इस कथन के आलोक में। अच्छा, पहला क्या है, लेखिका की माँ के व्यक्तित्व की विशेषताएँ लिखिए। तो लेखिका की माँ का व्यक्तित्व कैसा था? लेखिका की माँ की स्थितियाँ और व्यक्तित्व दोनों ही असाधारण थे। उनके व्यक्तित्व की सबसे बड़ी विशेषता ये थी कि वे स्वतंत्रता आंदोलन के लिए काम करती थी। उनकी सोच मौलिक थी। लेखिका के शब्दों में वह खुद अपने तरीके से आज़ादी के जुनून को निभाती थी। इस विशेषता के कारण घर भर के लोग उसका आदर करते थे। कोई उनसे घर गृहस्थी के काम नहीं करवाता था। उनका व्यक्तित्व ऐसा प्रभावी था कि ठोस कामों के बारे में उनसे केवल राय ली जाती थी और उस राय को पत्थर की लकीर मानकर निभाया जाता था। और लेखिका की माँ का सारा समय किसमें बीतता था? किताबें पढ़ने में, साहित्य चर्चा और संगीत सुनने में बीतता था। बच्चों के साथ लाड प्यार कभी नहीं करती थी। उनके मान सम्मान के दो कारण और भी प्रमुख थे कि वे कभी झूठ नहीं बोलती थी और वे एक की गोपनीय बात दूसरे से नहीं कहती थी। तो इतनी सारी बातें बताई, आप इसमें से लिख सकते हैं माँ की विशेषताएं। और दूसरा है लेखिका की दादी के घर के माहौल का शब्द चित्र अंकित कीजिए। तो दादी के घर का बोला ना, तो लेखिका की दादी के घर में विचित्र विरोधों का संगम था, पर दादी लीक से परे हटकर थी। वे चाहती थी कि उनकी पतोहू को होने वाली पहली संतान कन्या हो। उसने यह मन्नत मानकर जग जाहिर भी कर दी, मतलब सबको बता भी दी, और इससे घर के अन्य सभी लोग हैरान थे। परंतु लेखिका की दादी ने इस इच्छा को स्वीकार करके होने वाली पोती को खिलाने दुलारने की कल्पनाएँ भी कर डाली। और लेखिका की माँ तो बिल्कुल ही विचित्र थी। वे घर का कोई काम नहीं करती थी, आज़ादी के आंदोलन में सक्रिय रहती थी। उन्हें पुस्तकें पढ़ने, संगीत सुनने और साहित्य चर्चा करने से ही फुर्सत नहीं थी। उनके पति भी क्रांतिकारी थे, आर्थिक दृष्टि से अधिक समृद्ध नहीं थे। विचित्र सी बात यह थी कि लेखिका के दादा अंग्रेज़ों के बड़े प्रशंसक थे और घर में चलती उन्हीं की थी, किंतु घर की नारियाँ अपने अपने तरीके से जीने के लिए स्वतंत्र थी, कोई किसी के विकास में बाधा नहीं बनता था। चलिए अगला प्रश्न, आप अपनी कल्पना से लिखिए कि परदादी ने पतोहू के लिए पहले बच्चे के रूप में लड़की पैदा होने की मन्नत क्यों मांगी होगी। तो रहा होगा उनके मन में कि लड़कियों के प्रति मान सम्मान, आत्मविश्वास, ये भी हमने डिस्कस किया है, तो ये आप अपने शब्दों में लिखेंगे अपनी कल्पना शक्ति से। हम्म, डराने, धमकाने, उपदेश देने या दबाव डालने की जगह सहजता से किसी को भी सही राह पर लाया जा सकता है। पाठ के आधार पर तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो देखिए इसमें दो इस तरह के आए थे जो सीन, कौन-कौन से। एक तो इस पाठ में स्पष्ट है कि मनुष्य के पास सबसे प्रभावी अस्त्र क्या होता है, अपना दृढ़ विश्वास और सहज व्यवहार। तो यदि कोई सगा संबंधी गलत राह पर हो तो उसे डराने, धमकाने, उपदेश देने या दबाव देने की बजाय सहजता से व्यवहार करना चाहिए, जो कि लेखिका की नानी ने भी यही किया। उन्होंने अपने पति की अंग्रेज भक्ति का ना तो मुखर विरोध किया, ना समर्थन किया, न वे जीवन भर अपने आदेशों पर टिकी रही और परिणाम स्वरूप अवसर आने पर वह मनवांछित कार्य कर सकी। अच्छा, दूसरा, लेखिका की माता ने चोर के साथ जो व्यवहार किया वह तो सहजता का अनोखा उदाहरण है। उसने ना तो चोर को पकड़ा ना पिटवाया, बल्कि उससे सेवा ली और अपना पुत्र बना लिया। उसके पकड़े जाने पर उसने उसे उपदेश भी नहीं दिए, ना ही चोरी छोड़ने के लिए दबाव डाला।
उसने इतना ही कहा कि अब तुम्हारी मर्ज़ी, चाहे चोरी करो या खेती। उसकी इस सहज भावना से चोर का हृदय परिवर्तित हो गया और उसने सदा के लिए चोरी छोड़ दी और खेती को अपना लिया। ठीक है, तो ये दो जो थे, एक नानी उनकी और एक लेखिका की माँ। तो ये उदाहरण आप दे सकते हैं। प्रश्न छः, शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है, इस दिशा में लेखिका के प्रयासों का उल्लेख कीजिए। ये रिसेंटली अभी हमने पढ़ के पढ़ा है। तो शिक्षा पाना बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है। जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसे उचित विद्यालय में शिक्षा मिलनी ही चाहिए। यदि कहीं शिक्षा की व्यवस्था नहीं है तो उसके लिए उचित प्रबंध किया जाना चाहिए। लेखिका कर्नाटक के छोटे से कस्बे बागलकोट में थी। वहाँ उसके दो बच्चों को पढ़ाने की समुचित व्यवस्था नहीं थी। अतः उसने एक अच्छा स्कूल खुलवाने की भरपूर कोशिश की। पहले उसने पास के कैथोलिक बिशप से प्रार्थना की कि वे वहाँ एक स्कूल खोलें, परंतु बिशप तैयार नहीं हुए। तब उन्होंने अपनी कोशिशों से कुछ उत्साही लोगों को साथ लगाकर वहाँ एक अच्छा प्राइमरी स्कूल खुलवाया। उसमें लेखिका तथा अन्य अफसरों के बच्चे पढ़े और बाद में बड़े-बड़े स्कूलों में भर्ती होने योग्य बन गए। ये अभी हमने लास्ट सेकंड लास्ट पैराग्राफ है ना, वहाँ पढ़ा था। प्रश्न सात, पाठ के आधार पर लिखिए कि जीवन में कैसे इंसानों को अधिक श्रद्धा भाव से देखा जाता है। तो पाठ के आधार पर लिखना है ना। तो इस पाठ के आधार पर स्पष्ट है कि ऊँची भावना वाले दृढ़ संकल्पी लोगों को श्रद्धा से देखा जाता है। जो लोग सद्भावना से व्यवहार करते हैं तथा आवश्यकता पड़ने पर गलत रूढ़ियों को तोड़ डालने की हिम्मत रखते हैं, समाज में उनका खूब आदर सम्मान होता है। और अब ये अंतिम प्रश्न, इसमें आप और भी ऐड ऑन कर सकते हैं। ये जो मैं कह रही हूँ, जैसे लेखिका की नानी इसलिए श्रद्धेय बनी, यह उदाहरण भी थोड़ा सा दे देना, क्योंकि उन, उसने परिवार और समाज से विरोध लेकर भी अपनी पुत्री को किसी क्रांतिकारी से ब्याहने की बात कही थी। इस कारण वह सबकी पूज्या बन गई। और लेखिका की परदादी इसलिए श्रद्धा बन गई, बनी क्योंकि उसने दो धोतियों से अधिक संचय न करने का संकल्प किया था। उसने परंपरा के विरुद्ध लड़के की बजाय लड़की होने की मन्नत मानी। और लेखिका की माता माता जी तो क्या थी, वो भी श्रद्धेय बनी क्योंकि उसने देश की आज़ादी के लिए कार्य किया, कभी किसी से झूठ नहीं बोला, कभी किसी की गोपनीय बात को दूसरे को नहीं बताया। तो ये सभी व्यक्तित्व सच्चे थे, लीक से परे थे, तथा दृढ़ निश्चयी थे। इस कारण इनका सम्मान हुआ, इन पर श्रद्धा प्रकट की गई। तो अंतिम प्रश्न, सच अकेलेपन का मज़ा भी, मज़ा ही कुछ और है। इस कथन के आधार पर लेखिका की बहन एवं लेखिका के व्यक्तित्व के बारे में अपने विचार व्यक्त कीजिए। तो ये सबसे लास्ट में तो हमने यही पढ़ा। तो लेखिका और उसकी बहनें, बहन में अकेले अपने पथ पर चलने का दृढ़ साहस है। लेखिका ने अपने बलबूते पर बिहार के रूढ़िपंथी लोगों के बीच रहकर नारी जागृति का कार्य किया। उन्होंने शादीशुदा औरतों को पर पुरुषों के साथ नाटकों में अभिनय करने के लिए प्रेरित किया। इसके लिए उनमें एक धुन सवार थी। इस भांति उन्होंने कर्नाटक के एक छोटे से कस्बे बागलकोट में जाकर नया प्राइमरी स्कूल खुलवाया। अच्छा, लेखिका की बहन रेणु अपने मन की मालिक खुद थी। उसे स्कूल से लौटते समय गाड़ी में आना पसंद नहीं था, इसलिए वह पसीने से तरबतर होकर भी पैदल घर आती थी। और इसी प्रकार बीए की परीक्षा पास करने में उसकी कोई रुचि नहीं थी। अपने, उसने सभी से यह प्रश्न पूछा कि आखिर बीए की डिग्री से क्या मिल जाएगा। संतोषजनक उत्तर न मिलने की स्थिति में उसने पेपर देने में खूब आनाकानी की कि मैं पेपर नहीं दूंगी। अच्छा, भीषण बरसात वाले दिन उसका अकेले स्कूल में जाना यह प्रमाणित करता है कि वह अकेले राह पर चलना जानती थी। तो ये दोनों व्यक्तित्व मौलिक थे, ये स्वतंत्र सोच रखते थे, वे लीक पीटने वाले पोंगापंथी लोग नहीं थे, ये विचारवान थे और अपनी राह पर स्वयं चलने की हिम्मत रखते थे। तो ये हमारे हो गए प्रश्न उत्तर। तो काफ़ी सारे हमने अन्य परीक्षा उपयोगी प्रश्न भी हमने डिस्कस किए हैं, साथ ही साथ हमने ये किताब के प्रश्न उत्तर भी। तो इसी के साथ ये पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद एंड बाय।